सुप्रवाग छात्रों, केसे हो आप साब? छात्रों, हम हिंदी में क्या सीख रहे है? वेंजन अब तक हमने कौन कौन से वेंजन सीखे? कसी लेकर नत आज़ा, नक लाग आड़े वाले वेंजन सीखने जा रहे है नके बाद आड़े वाला वेंजन है? त, कौन से वेंजन है? त, देखो, यह है त, क्या है यह? त, और त से क्या क्या होता है? पता है आपको, त से तांगा देखो, क्या है यह? त से तांगा, त से तांगा और क्या होता है त से? त से तब क्या है यह? तब त से तब और त से टमाटर पता है ना आपको टमाटर त से टमाटर चलो देखते हैं त कैसे लिखना है त लिखने के लिए हम इन पाच रेखाओं में से बीच में की तीन रेखाओं का इस्तमाल करने वाने हैं पहले क्या करना है हमें दो नम्मर की रेखा को जोड़कर ऐसे छोटी सी खड़ी रेखा निकालनी है अब इस खड़ी रेखा को जोड़कर हमें निकालना है ऐसा आधा गोल और इसे थोड़ा सा उपर तक लेकर जाएंगे अंत में हम देंगे एक आड़ी रेखा, हो गया हमारा ट, ट से टमाटार, चलो और एक बार लिखती है दो नमर के रेखा को जोड़ कर छोटी से खड़ी रेखा देनी है, अब इस खड़ी रेखा को जोड़ कर निकलना है आधागोर और इसे थोड़ा सा इसे उपर तक लेकर जाना है अंत में हमें देनी है एक आड़ी रेखा, हो गया हमारा ट, ट से ट, और एक बार लिखती है आड़े रेखा त से टांगा त के बाद आने वाला वेंजन है थ कौन सा वेंजन है थ देखो यह है थ क्या है ये थ और थ से क्या क्या होता है थ से थपा क्या है ये थपा और क्या होता है थ से थेहल देखो जब हम रास्ते में जाते हैं तो आपने यहां बोर्ट तो देखा ही ह होगा, तब हम क्या करते हैं? थेहर जाते हैं, है ना? थ से थेहर, थ से थन्ड चलो, अब देखते हैं थ कैसे लिखना है? थ लिखने के लिए हम इन पाच रेखाओं में से बीच में की तीन रेखाओं का इस्तमाल करेंगे, ठीक है? दो नमबर के रेखा को जोड़ कर हमें निक अंट में हम देंगे ऐसे आड़े रेखा हो गया हमारा ठव, ठ से ठपा चलो और लिखते हैं दो नम्मर के रेखा पर छोटी सी खड़ी रेखा, खड़ी रेखा को जोड़ कर ऐसे गोल निकालेंगे अंत में हम देंगे एक आड़ी रेखा ठ से ठेहेर चलो और एक बार लिखते हैं दो नंबर के रेखा को जोड़कर छोटी सी खड़ी रेखा इस खड़ी रेखा को जोड़कर ऐसे गोल निकालना है अंत में हमें दीनी है आड़ी रेखा ठ से ठंड छात्रो आज उन्ने कोंसे दोने वेंजन सीखें त और थ आपको यहां वेंजन घर पर दोहराणी है